पास आ गया हूँ और महाराज जी आपको ब्रजदाम यात्रा के वारे में दो सब्द अपने मूँ से जरूर बताएंगे बताएंगे। प्रक्षवरासी की यात्रा करता है। प्रक्षवरासी की यात्रा करने से यक्तिके चावरासी लाख योने उन्हें वह पूर याते हैं। प्रक्षवरासी में प्रवान प्रशने अपने माता पिता नंद या शोदा के लिए समस्त की उतों का आवावन कर प्रच्वरासी में इस्ठाविक किया थी। इस प्रच्वरासी का अपार मति प्रवासी लगवक कहीं भी अन्यकी उतों में आजाकर प्रच्वरासी निवास करके समस्त की उतों का आनंद यहां पर प्राप्त कर लिए। आज भी भरवान के समय में आभववती यमना मय्या जेवं की राजी धीवं ऐसे अनुपम इस्पान यहां पर आज भी राजमाने इनके दर्सक करने से ख़वरों वाधा की साथ सार जीव का कल्यान करता है और व्यक्ति सत्थाम को उप्राप्त करता है बोलिए ब्रच्वरा कि अगर आपको ब्रच्वरासी को उसके अनंद लेने हो तो आप दिये हुए नंबर पर संपर्क करें और महराजी कि स्री चड़नों में अपना प्रणाम देते हुए मैं इस वीडियो को यहीं खतम करता हूं तो राजे राजे मैं सुदामा कोटी के सामने घड़ाओं और य कि यात्रिय यां अचुके हैं, अभी प्रणदवन में यात्रियों का समय चला है, तो मैं भाई सापसे पूछना चाहूँआ की साथि कहां से आ रहे हैं हम कीला इस हुझे आज अपनी आत्रा को विसाम कर रहे हैं अभी हम सुजामा को पुटी पर खड़े हुए है अब जन्मा जी जा रहे हैं सभी पूरी शोड़ाशी का दर्शन बड़ी अच्छी तरह से बड़ी डग से हम कराते हैं और ब्रज दर्शन के लिए ब्रज चौराशी कूर दर्शन के अपने संस्तान का नाम बताएंगे जोड़ा और कॉंटेट करने के लिए आपके कोई नंबर, खोन नंबर, इमेल आइडी इस नंबर से आप से बात कर सकती है और अगर ब्रिंदावन में घुमने के और बीच्छा हो तो 84 सी कोस में जितने भी बड़े-बड़े मंदिर रहते हैं ये पूरे घुमाते हैं परिक्रमा भी होती है तो पूरे ब्रज के आनन्द के लिए आप इंसे संपर कर सकते हैं और म कर सकते हैं